दोस्वन वीडियो में आगे बने से पहले मैं मैं आप सभी को दिवाली की बहुत- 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 शुबकामनाय tipping हुआ देना चाहते हुआ हमारे हापीच एटिस फैमिली मेंस उनस अब तह द से धिवाली बताऊंगा सारे फीचर्स और मैंने कितने में खरीदा कहां से खरीदा और डिस्क्रिप्शन में कुपन कोड है उसको कैसे अप्लाइ करना है सब कुछ बताएंगे इसी वीडियो में लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल में पहले बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब का तो दोस्तो यह है रेड्मी अडॉट्स का बोकस आप देख सकते हैं यहां पर और यहां पर कर रहा है इससाइड बात को कुछ दिखने मिल जाते हैं जो के चाइनिज में आइकन से दिखने लगता है यह ब्लूटूथ और ये IORTS, बोक्स के पिछे सइड साइड अगर आप देखोगो, तो, यहां पर सारी डिटिल्स लिखे इस i Watts के बारे में, लेकिन ये सारे के सारी डिटिल्स चाइनिज में लिखे तो मेरे काम के कुछ नहीं है यहां पर आपको एक बारreckकोड मिल जाता है जिसे आप स्कैन करके प्रोड़क की जांगारी पा सकते हो और सिससे में और आप को कुछ ओपन करते हैं इस बॉक्स को टान टान बॉक्स को जैसे आप उपन करते हो यहां पर आपको आपका रेडमी यह डॉट्स देख में मिल जाता है इसको मैं अभी आपको उपन करके दिखाऊंगा थोड़ी ही देर में अब तक के लिए जलक देख लीजिए और देखते हैं का मिलते हैं में बॉक्स में चोटा सा क्यूट सा यूजर मैनुल मिलता है लेकिन यह भी पूरा चाइनीज में है तो फिर मेरे गाम का दो कुछ नहीं रहा है और इसी के साथ ही साथ आपको एक्स्ट्रा यह पीस देखने मिल जाते हैं और तो फिलाल इस बॉक्स में कुछ भ करने में जो यहां पर आपको रेडमी की ब्रैंडिंग देखने मिल जाएगी इसी के साथ साथ अगर में आपको एक अच्छा सा एक्डम बोलते हैं अंदर और अंदर मैगनेट लगए तो जैसे आप इसको इंसर्ट करते हो एफट से यह खीश लेता है जो कि एक बहुत अच लगता है और दूसरी दर्फ में बात करो तो यहां पर आपको एक चार्जिंग पोर्ट दिया गया जिसके तुरू आप इस रेडमी एर डॉट को चार्ज कर पाऊगे लेकिन आपको बॉक्स कॉंटेंट में आपको योजबी गेबल नहीं दिया गया तो आपके पास सेपरे डिवाईस होते है उसी धन से यह वह काम होता है और विकली कनेक्ट हो जाता है यह मेरा एक्सपीरेंस है तो कनेक्ट करना बहुत ज्यादा आसान है इस रेडमी एर डॉट के इयर बर्ड में और जैसी आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हो तो आपका यह यह आपको को दूसरा वाला भी switch on करना होगा connect करने के लिए तो यहां पर भी आप देखोगे कि यहां पर लाइट आ चुकी है तो डिवाइस तो कनेक्ट हो गए आपके फोन से अब यहां पर चेक कर लेते कि इसकी audio quality कैसी है music सुनने पर कैसा experience होता है तो वह आप स्टार्ट करते हैं तो कान में यह इसली फिट हो जाएगा आपके यहां पर यहां पर यहां पर कनेक्ट होता है तो यहां पर आपको मैं कहना जाओंगा कि आप संब्लों कुछ कॉल रहे करना है तो रिसीव करेंगे लिए आपको यहां पर एक बार प्रेस करना है आपको कॉल अटेंड हो जाएगा और बाद में डिसकनेक करना है तो वापस एक बार दबा दो आपका काम हो जाएगा इसी के साथ साथ अगर आप कुछ music सुन रहे हो और आपको pause करना है तो उसके लिए भी same process है यहां पर एक बार आ audio quality के बारे में तो audio quality का experience काफी अच्छा रहा लेकिन यहां पे कुछ चीज़े आपको ध्यान में रखनी है यह सीर बड में जो आपको audio quality में आपको देखने मिलेगे कि यहां पर आपको जो audio quality है काफी loud है मतलब आप जब सुनों को तो आपको लगए एकदम जोर का बज़ र नहीं मिलेगे सिर्फ और सिर्फ इसमें एक ही अच्छा यहां पर audio quality को लेकि जो कि बहुत loud है especially अगर आप ट्राइवल कर रहे हो बाहर और आपको मतलब काफी भीड़ बड़का मौरा एकदम ट्राफिक हो गई है लोग हॉन बज़ा रहे फिर भी आप गाना सुन रहे तो आ बास ट्रेबल और देप आपको कुछ भी इसमें देखने नहीं मिलेगा इसी रेडमी के एड़ॉट में तो यह मेरो को अच्छा नहीं लगा क्योंकि मैं एक ऐसा परसन हूं मुझे खुद को उस म्यूजिक सुनना बहुत पसंद है I am also music lover person but मुझे music उस जंग से पसंद है ज जो लोग दिन बर कॉल से ना पसंद करते हैं इस दिन बर कालिंग का काम होता है या फिर उनको बुलते हैं जादा अगर बिजनस से कॉल सफिस से कॉल दिन बर कॉल आते रहते तो यह डिवाइस उनके लिए भी बहुत ज्यादा अच्छे होना लगा क्योंकि यहां पर आपक पर मुझे फ्रीली मतलब एक दो गंडे अगर कॉल करना है या फिर कुछ परसनल पाते करनी है परसनल परसनल या फेवरेट परसन से फ्रेंट से बॉइफ्रेंट से गर्ल फ्रेंट से उसके लिए चीज बहुत अच्छी होगी तो यहां पर आपको कॉलिंग का एक बहुत मस कोई भी जहां पर आपको भीड मिल रही है तो वहां पर आपको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि यह आपको कान से गिर जाएगा फिर भी आपको पता नहीं चलेगा तो यह मतलब ऑविसली अप छोटा सा है लेकिन काफी काम की चीज सो है लेकिन गिरने का भी डर होता है तो वह चीज का आपको ज़रू धियान रखना होगा जब आप यह अरबट पर्चेस कर रहे हो और दोस्तों बात करें इस डिवाइस के बैटरी लाइफ के बारे में तो जो मैंने एक्सपीरियंस किया कि इसको कम से कम एक से देर खंटी लग जाते है चार्ज होने के लिए फुल कम से कम 5-6 गंटे फुली चलने वाला है तो 5-6 गंटे आप आराम से यूज कर सकते हैं जो मेरा एक्सपीरियंस रहा इस एक वीक के दौरान दोस्तों यहां पर सवाल उटता है कि क्या आपको यह डिवाइस लेना चाहिए की नहीं तो यहां पर मैं एक परसन हूँ जहां पर और हो हो कि आपको फील होता है की यार आपको आपको इक्तम लाउड म्यूजिक पसंद तो यह यह डिवाइस आपके लिए नमबर बहुकर के सुन रहे हों के सलोगिया पर अपको दिन बर कॉल्स आते रहते याफिर कॉल्स लेना पसंद करते हो और तो इसके लिए बी वैसी यूजर के लिए इस प्रफेक्ट ओगा जहां पर आपको कॉल लेने में काफी मदद करेगा काफी है स्थाइब करें यहां पर आप कान में लगा लो उसके बाद टेंशन होता ही नहीं है क्योंकि पता भी ने चलेगा कि आप कॉल पे हो या निकिकर इतना मतब चोटा सा ये अरबड दिया गया है इसको को आपको टैंशन लेने बात ही निए आपके फोन में बात करना कोई भी प्रॉलम नहीं होने वाली यहां पर इस डिवाइस में आपको Bluetooth 5.0 देखने मिलने वाला है तो जो की सबसे लेटेस मार्केट में है तो एक बहुत अची बात है इस डिवाइस की मतब रेड़ने आपको लेटेस Bluetooth दिया हुथ एक बहुत अची बात है तो बात करीं यहां पर इस डिवाइस के प्राइजिंग के बारे में जो मैंने खरीदा था बैंगूट से तो मुझे क प्राइजिंग उपर नीचे होते रहते हैं वो बैंगूट पर काफी ओफर भी चलते रहते हैं तो एक बार बैंगूट को ज़रूर कंस्रीडर कीजिए और इसी के साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में इसके बाइंग लिक दे दिया है वहां से अब क्लिक करके उस आप प्रोड आपको मैं प्रोब प्रोसेश जी बदाता हूं कैसे आपको कूपन को डावेल करना है तो जो बाइंग लिंक है उसको क्लिक कीजिए क्लिक करने का सिदा प्रोडक्स के पेज पेज पर जाओगे वहां पर जैसे करते वहां पर आपको अलग-अलग कलर का ऑप्शन दिया जा कि यह जो प्रोडक्ट है आपको अलग-अलग कलर में दिखने मिलेगा वाइड, ब्लाक, ब्लू, रेड तो आपका जो फेवरेट कलर है वो सेलेक कर लो करके आगे बढ़ो तो आपको एक पेमेंट का पेज आएगा पेमेंट के पेज पेज पर आपको जो भी पेमेंट मेथड है आपका डेबिट का जो भी ऑप्शन करना उसके बाद अगर आप ध्यान से दुखो तो वहाँ पे कुपन का एक रेडियो बटन दिया गया है तो बस उस रेडियो बटन पर क्लिक करो आपके भाई का आपके भाई का कोड अपलाय करो डिसकाउंट लो वहाँ पे जो आपकी एफेक्टिव प्राइस होगी तो आगर आप कंसिडर करो कि जो प्राइजिंग स्टार्टिंग में थी मतलब 2700-29 रुपे के बीच में वो थोड़ी स साथ साथ अगर आपकोई सवाल कोई भी सुझाओ या कोई भी क्वेश्चन हो का इस से रिलेटेट कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए पूरी कोशिश की जाएगी आपके सवालों को जवाब देशेगों इसी के साथ साथ अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो क्या करना है लाइक, लाइक करो, शेर करो जो लोग नहीं है हमारे हैपी गाइट चैनल को हमारे हैपी गाइट फैमडी को सब्सक्राइब कीजिए और आपको मिलते हैं अगले वीडियो में तेल देन कीप स्माइलिंग एन कीप वाचिंग हैपी गाइट और इसी के साथ आथ आप हुआ है